नमस्कार बच्चों, मैं हूं Neha saxena और स्वागत है आपका मेरे channel home science knowledge by Neha saxena में। बच्चों, आज अपन पढ़ेंगे किशोरावस्था में विकास का जो चैप्टर है, सामाजिक संवेगात्मक एवं संज्ञानात्मक विकास, ठीक है, development in adolescence social, emotional and cognitive development. तो इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर ही देती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जितने भी मैं चैप्टर वाइज वीडियोस आपके लिए ला रही हूँ वो तुरंत आप तक पहुँच ही जाएं और नोटिफिकेशन का बटन जो बेल आइकन है दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप दबा देंगे बेल आइकन तो जितने भी वीडियोस बना रही हूँ वो तुरंत आप तक पहुँच जाएंगे उनका नोटिफिकेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अपन आज देख रहे हैं सामाजिक विकास। विकास क्या है, किस संदर्भ में देख रहे हैं? किशोरावस्था। अब किशोरावस्था मतलब तेरह से इक्कीस वर्ष का जो बालक होता है उसे अपन किशोरावस्था में शामिल करते हैं। किशोरावस्था में सामाजिक विकास तीव्रता से होता है। सामाजिक विकास से आशय मतलब क्या होता है? जो किशोर है वो सामाजिक मान्यताओं के अनुरूप व्यवहार करने लग जाता है। मतलब जो समाज के नियम है, लोगों से मिलना जुड़ना, संबंध स्थापित करना, अपना स्थान बनाना, ये सारी क्षमता उसमें विकसित हो जाती है। किशोर को समाज के आदर्शों व मूल्यों को समझने के साथ साथ ये बोल रहा है कि समाज के विभिन्न व्यक्तियों के व्यवहारों, विचारों और भावनाओं को समझना भी आवश्यक हो जाता है। विभिन्न परिस्थितियों में समायोजन सीखना भी आवश्यक है। एक किशोर समाज में तभी सम्मान प्राप्त कर सकता है जब उसका व्यवहार समाज के आदर्शों, मूल्यों के अनुरूप हो तथा समाज ही साथ में उसका व्यवहार भी सम हो। समायोजित व समाज की प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार करने के लिए किशोर में सामाजिक परिपक्वता आवश्यक होती है। इस अवस्था में सामाजिक विकास को निम्न बिंदुओं के द्वारा समझा जा सकता है। तो प्यारे बच्चों, अपन ने समझा कि सोशल डेवलपमेंट क्या है, कि जो बच्चा है वो समाज में देखा आपने कि लोगों के साथ व्यवहार बनाता है, विचारों को, भावनाओं को समझता है, चाहे वो परिवार हो, परिवार के सदस्य हो, माता-पिता हो, अन्य सदस्य हो, और परिवार के बाहर का जो दायरा दायरा है, मित्र मंडली है, आपके सगे संबंधी हैं, आस पड़ोस का क्षेत्र है, वहाँ पर एक इमेज बना लेता है। फिर अपन ने देखा सामाजिक व्यवहार। बालक जैसे जैसे बड़ा होता जाता है वो सामाजिक व्यवहार उसका बढ़ता जाता है, ठीक है।
फिर अपन ने देखा कि जो बालक की रुचियाँ और अनुभव को वो महसूस करता है, समूहों के साथ वो संबंध बनाता है, रुचियों के दृष्टिकोण में बड़े पैमाने पर सामाजिक संपर्क रखने से नवकिशोर अपने क्रियाकलापों को व्यवस्थित करता है। नेताओं को चुनना होता है, छोटे पैमाने पर युवाओं की तरह व्यवहार करना है या विषम लिंगियों के साथ व्यवहार करना है, वार्तालाप करना है, नृत्य करना है, सामाजिक स्वीकृत तरीकों से व्यवहार करना है, ये सारे काम वो करता है। नवकिशोर में यौवनारंभ काल में पाई जाने वाली जो नकारात्मक अभिवृत्तियाँ हैं, नेगेटिव एटीट्यूड का स्थान अब सकारात्मक थॉट्स ले लेते हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड। इसमें अपन ने देखा कि जैसे देखिए दुर्बल के प्रति सहानुभूति हो जाती है, समाज में प्रिय है, सामाजिक कार्यों में दिलचस्पी, दूसरों को सुधारने की इच्छा, व्यक्ति विशेष के प्रति निष्ठा आदि काम करने लग जाते हैं। उनका व्यवहार बातूनी, बेधड़क, कोलाहल युक्त ये सभी हो जाता है। नवकिशोर की भांति सामाजिक परिवार दूर करने की बजाय, मतलब जो किशोर होता है वो सामाजिक व्यवहार वैसा करता है जो उसको अच्छा लगता है, ठीक है, अपना एक माइंड बना लेता है, एक थॉट्स ले लेता है। नव किशोर अच्छे अच्छे कपड़े पहनता है, नए विचार प्रकट करता है और समाज में खुद का स्थान बना लेता है, मनोरंजक कहानियाँ सुनाता है ताकि सब बच्चे उसकी ओर आकर्षित हो जाएं। इस अवस्था में सामाजिक भेदभाव जो होते हैं, जो अपन देखते हैं, किशोर किशोरियों के भेदभाव में अंतर होता है, ठीक है। वे जाति है, रंग, धर्म है, सामाजिक, आर्थिक या बौद्धिक लोगों के भेदभाव हो सकता है, जिसे वे जाति, रंग, सामाजिक, आर्थिक, बौद्धिक क्षमता से भी हीन समझते हैं। इसके कारण वे जानबूझकर अतिशिष्ट व्यवहार, ठीक है, इंटॉलरेंस भी स्वतः ही घट जाती है। अतः नव किशोर सामाजिक परिस्थितियों में अच्छा समायोजन कर लेता है और पहले की अपेक्षा वह बहुत कम लड़ता व झगड़ता है। तो ये प्यारे बच्चों, ये बोल सामाजिक विकास है, सामाजिक जो व्यवहार है वो सोशली अपन देखें तो जब किशोर होता है वो समाज में क्या करता है, समाज के नियमों, वार्तालाप, विषम लिंगियों के साथ व्यवहार करना, क्रियाकलाप करना, नेताओं को चुनना, इस तरीके से वो अपने थॉट्स बनाता है और अपना व्यवहार अपनी इच्छा के अनुसार करने लग जाता है। समूह के निर्माण, यौवनारंभ काल में जैसे जैसे अब किशोर अपन देखते हैं तो ग्रुप बन जाते हैं, ठीक है। बॉयज़ के जो ग्रुप होते हैं वो बहुत सारे बड़े होते हैं, मतलब बहुत सारे फ्रेंड सर्कल्स होते हैं, ढीले ढाले होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा घनिष्ठ मित्र नहीं बनाते लड़के, परंतु जो लड़कियां होती हैं उनके ग्रुप छोटे होते हैं परंतु वो घनिष्ठ होते हैं परम, ठीक है। चलिए, बेसिकली यही बोलना चाहता है। तो देखो बच्चों, घर बैठे भी आप आराम से पाठ को पढ़ सकते हैं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल और मित्रों में अच्छे से शेयर कीजिए। किशोरों में सबसे घनिष्ठ और सबसे अच्छे मित्र उनके सखा होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं। सखा प्राय समान लिंग के होते हैं, ठीक है, सेम एज ग्रुप के होते हैं। रुचियाँ, योग्यता समान होती है, घनिष्ठ संतोषप्रद होते हैं, लड़ाई झगड़े शीघ्र से सुलझा लेते हैं। तीन या चार घनिष्ठ मिल मिलकर छोटे छोटे समूह बना लेते हैं। क्वेश्चन आ जाता है कि मित्र अतरंग समूह मंडली क्या होता है? तीन से चार फ्रेंड्स होते हैं, इनमें सखाओं के कुछ जोड़े होते हैं। मंडली के सदस्यों की रुचि योग्यता बहुत साम्य होती है। क्रियाकलापों में देखना, खेलकूद प्रतियोगिता देखना, साथ साथ पढ़ना, पार्टियों में जाना, बातचीत करना, अलग होने पर टेलीफोन पर बातचीत करना इत्यादि बातें सम्मिलित होती है, ठीक है। अब अपन मैंने आपको बताया ही था किशोरों के जो भीड़ होती है वो समूह बड़ा ढीला ढाला होता है और इसके अतिरिक्त मुख्य रुचियां बातचीत, खेल, नृत्य, खाने पीने में होता है, ठीक है। लोगों के साथ सफलतापूर्वक निभा सकने का अमूल्य समय होता है। विपरीत लिंग बालों में सामाजिक रूप से स्वीकृत परिस्थितियों से मिलने और उन्हें जानने का अवसर मिलता है, ठीक है। आ, दूसरी तरफ किशोर के भीड़ में अत्यधिक लीन हो जाने पर घर, समूह, स्कूल है, समाज के कर्तव्य, उत्तरदायित्व वो भूल जाते हैं। इसके बाद में कभी-कभी किशोर किशोर से नहीं होता है और ना ही उनके गणित मित्र होते हैं। इसका रीजंस क्या है? ये स्कूल है, कॉलेज है, वहाँ पे वो अपनी मित्र मंडली बना लेते हैं, ठीक है। खुले हुए उनके प्रवेश की इच्छा होती है। संगठित समूह उन किशोरों को सामाजिक जीवन बिताने के अवसर प्रदान करता है। आजकल व्हाट्सएप, फेसबुक पे आपने देखा है बहुत बड़ा फ्रेंड सर्किल होता है, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत शामिल होती हैं। तो बच्चों आज अपन ने देखा बहुत ही इंपॉर्टेंट सा वीडियो, चैप्टर नंबर सेकंड है ये, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और प्लीज़ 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 इसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मैं इसके आगे का जितना भी टॉपिक है वो कंटिन्यू करूँगी नेक्स्ट क्लास में। ये अपनी क्लास स्टार्ट हो चुकी है और मैं आपके लिए बहुत सारे वीडियोस ला रही हूँ, तो फटाफट से पढ़ाई शुरू कर दीजिए। चलिए धन्यवाद।